हलो डिये रेश्टुगेंट मेरा नाम प्रजुल सिंग है और मैं आपका टाप 10 क्लासिस पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं बच्चो जैसा कि बच्चो आपने देखा कि UP बोर्ड का टाइम टेबल आ चुका है और आपकी बोर्ड की एक्जामिनेशन आपकी बोर्ड की ए चलेंगे मतलब की आपका जो जो महत्वपोर्ड हेडिंग होंगे जो आपके महत्वपोर्ड टापिक होंगे हम उन्हें कंप्लेट करेंगे और उसके सासत आपका माडल से माडल पेपर बे करवाएंगे तो और बच्चो एक इनफार्मिशन आपके लिए आपका टाइम चैनल पे टाप 10 ग्लासे बच्चो अप्लोड कर दिया गया है वहां पर से जाकर के बच्चो आप देख सकते हैं आपका पेपर किस दिन कौन-कौन सा पेपर आपका लग रहा है तो ठीक है बच्चो आपका समय हम नगवाते हुए अपनी हेडिंग तीसरा चैप्टर बच्चो तो आपका बच्चो जो वैदुत रसायन है वैदुत से बच्चो आपके निकलेगी वैदुत उर्जा और रसायन क्या निकला बच्चो आपकी रसायनिक उर्जा तो वैदुत रसायन क्या बच्चो वैदुत रसायन रसायन की बार साखा जो वैदुत उर्जा को रसायनिक उर्जा में और रसानिक उर्जा को वैदुत उर्जा में कैसे बदलते हैं इसके बारे में यहां पर हम अध्धन करते हैं और इनके बीच संबंध क्या होता है वैदुत उर्जा और आपकी रसानिक उर्जा में इनके बीच यहां पर हम अध्यन करते हैं तो कहने का पूरा मत्त वादुत रसायन रसायन विज्ञान की वह साखा है वह साखा है जिसके अंतरगत जिसके अंतरगत वादुत जिसके अंतरगत वादुत उर्जा को जिसके अंतरगत बच्चों वादुत उर्जा को रसानिक उर्जा में ब्यादित उर्जा को रसानिक उर्जा में तथा रसानिक उर्जा को तथा रसानिक उर्जा को वैतुत उर्जा में अंतर परिवर्तन तथा इनकी बीच संबन्ध का अध्यन करते हैं तो पूरी बच्चो बात निकल के क्या ही हमारी कि वैदुत रसायन क्या है वैदुत उर्जा और रसाने के उर्जा के बीच संबन्ध और उनके अंतर परिवर्तन का हम क्या करते हैं बच्चो अध्यन करते हैं यही है आपका वैदुत रसायन तो वैदुत रसायन में मेली आप एक बात के ध्यार रखिए हमें आपका यहाँ पर सिल पढ़ना है तो सिल बच्चो कई प्रकार के हो सकते हैं जैसे कि कुछ सिल आप देखते होंगे हमारे यह आपके रिस्ट में जो वास लगी हुए यहाँ पर एक सिल लगता है और आपके जो वाल कलाक होते हैं बच्चो उसमें एक सिल लगता है और आपके घर में जो इनवर्टर रखे हुए बच्चो जो उसकी बैटरी रखे हुई जिसे हम बैटरा काते हैं वहाँ का जो सिल है तो अलग-अलग प्रकार के बच्चो हमें आपर सिल देखेंगे तो सिल होता क्या है सबसे पहले आओ हम इसको जाने तो बच्चो जैसे कि हम बात करें सिल क्या है जैसे कि बच्चो हमारे घर में एक बैटरा रखा होता है और हम देखते हैं कि जब इलेक्ट्रिक आती है जब विद्दुत आती है तो हम उसे क्या करते हैं बच्चो चार्ज करते हैं और जब आपकी घर पे लाइट चली जाती है तो उसी बैटरी से उसी बैटरा से हम इलेक्ट्रिक पाते हैं तो क्या करें बच्चो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि कोई आपका क्या है यहाँ पर जैसे बैटरी है बच्चो और इस बैटरी से यह हैं और इस बैटरी को आपने चार्ज कर लिया है । जब विद्धुत नहीं है तो यह तो रसानिक उर्जा किसमें जिन करें बच्चों विद्धूत उर्जा में और जो आपकी लाइट है तो हमने विद्धूत उर्जा किसमें जिन करें आपका रसानिक उर्जा में तो कहने का पूरा मतलब क्या निकला तो सिल एक युक्ति है जो विद्धूत उर्जा को रसानिक उर्जा में परवर्थित करती है और रसानिक उर्जा को विद्धूत उर्जा में परवर्थित करती है तो सिल क्या है बच्चों तो सिल एक भौतिक युक्ति है जो विद्धूत उर्जा को जो विद्धूत उर्जा को रसानिक उर्जा में तथा रसानिक उर्जा को विद्धूत उर्जा में परवर्थित करती है तो सिल क्या है बच्चों सिल आपका एक युक्ति है जिसके दवारा हम क्या करते हैं विद्धूत उर्जा को रसानिक उर्जा में और रसानिक उर्जा को विद्धूत उर्जा में क्या करते हैं बच्चों परवर्थित करते हैं तो ये बच्चों आपका क्या है सिल और आप आपका देखना है बच्चो ग्यालविनिक सिल ग्यालविनिक सिल जिसको क्या आते है बच्चो आपका बोल्टी सिल कहते है और एक होता है बच्चो आपका विदुद अब घटनी सिल विदुद अब घटनी सिल तो आपके सिल बच्चो मिल ली दो प्रकार के हमें देखने है एक ग्यालविनिक सिल बत्तब बोल्टी सिल और एक क्या बच्चो विदुद अब घटनी सिल है तो आपका ग्यालविनिक सिल क्या है बच्चो तो ग्यालविनिक सिल ऐसा सिल होता है एक ऐसी भौतिक युक्ति होती है बच्चों जो आपके रसानिक उर्जा को विदुद उर्जा में बदलती है जो रसानिक उर्जा को किसे में बदलती है बच्चों विदुद उर्जा में बदलती है मतलब तो यह क्या करते है बच्चों आपके जो रसानिक उर्जा होती है जो रसानी उर्जा होती है उस तो किसे में बदलती बच्छो आपका विदुद उर्जा में बदलती है और आपका यही अब घटनी से क्या होता बच्छो विदुद अब घटनी में कोई वैदुद अब घटनी होता बच्छो आपका और जो क्या घरती है विदुद उर्जा को जो वैद्व तूर्जा को किसे बत्षों आपका रसाइनिक पूर्जा में बदलती है तो यह चीज बच्चों आपको ध्यार रख रहा है अगर हम बात करें जैसे कुछी बूर्टी सिल का तो आपने सुना आप बच्चों डेनियल से जिसे डेनियल ने बनाया था बच्चों त यह उस ने बसका बनाया था और उन्हों ने आपके अऊ-आरगशा बिकाते हैं तो सबसे प्रेश क्या लिया था डेनियल बनाया था उन्हों ने आपके दो पातर ले थे जिने बच्चों अर्द сेल भी कहते बच्चों अबने एक पात्र या बैंफ टोर्ट लिया तो उन्हों ने जो बच्चो के बारे बाथ कर रहे हैं मतलब जिसको डेनियल सard ने बनाया था तो उन्हीं कि हिसाब से हम चलेंगे ठीक है तो उन्हों ने आपका इलेक्त लिया था और जिंक था और जिंक का लेक्टोर लेकर के उन्होंने जिंक के ही विलेन में डूए था, जिंक के लिलेन में डूए था, तो इसी प्रकार से एक और उलक्टोर बचुलिया था, और वो उलेक्ट्रोड क्या था उच्छ आपकर कापर था उन्होंने कापर उलेक्ट्रोड को कापर के विलियर ने बच्छ डूए था वो क्या था उच्छ आपकर कापर का विलियर था तो सपोस यहां पर क्या है आपका कापर सल्फिट तो उन्होंने दो पात्र लिये एक पात बच्चों करेक्ट कर दिया किस्ते साल टेवरिस से लवर्ड से दुस्य बच्चों उन्होंने इन दोनों को क्या कर दिया और करेक्ट करने के बाद इन दोनों इलेक्ट्रोडों को बच्चों उन्होंने क्या किस्ते करेक्ट कर दिया आपका बोल्टा मीटर वोल्ट मीटर से न क्या है बच्चो कापर है तो आपको पता है जो कापर की रियक्टिविटी होती है जिंक से बच्चो क्या होती कम होती है और जिंक की रियक्टिविटी ज्यादा होती है तो जिंक यहां से बच्चो किसमें करणवर्ट हो जाता है जिंक जो होता है बच्चो आपको करणवर्ट हो जाता है Gadaun 2 plus में और plus 2 electron अब यह बच्चो अपना 2 electron दे रहा है जिंग यहाँ पर देख रहे है अपना 2 electron क्या है? release कर रहा है अब release कर रहा है तो जो electron देता हो बच्चो उसे हम क्या है tribunal करते है वो प्रक्रिया क्या है बच्चो आपका oxidation है अगर कोई species electron दे रहा है तो इस पक्रिया कम क्या करते है आपका oxidation कहते हैं जैसे बच्चों यहाँ पर देखें कापर sulfate है तो कापर क्या करता है इसके reactivity कम होती है तो कापर क्या देखें कापर दो electron को लेकर के स्यो टू प्लस आपका देखें बिलेर में आपके क्या हो पर बच्चों टाइन ne और आकर सुल्फट अन होंगे तो कापर अन दो electron को लेकर किसमें और करणड़ बच्चों कॉ प्लस में करणवर्ट सॉरि चू में Cheese रहा बच्चों यह बच्या अeriक Americas से naar। यह क्या आपको एककोस में जो आपके कापर आयन है यह दो एकक्टान लेंगे और किसमें कापर हो जाएंगे और आपके यह क्या है जो जिंक है बच्चो जिंक आपके जो है दो एकक्टान रिलीज करके जिंक आयन है बच्चो क्या हो जाएंगे आपके कनवर्ट हो जाएंगे है हमने यहां पर एक कोश जहाब आपका आयन से हैं आपके एक कोश दिखा जो कवेलें में आयन रिलीज हुए है तो यह बात यह जता रहा है तो यहां पर लेक्टान गेन कर रहा है और यहां पर लेक्टान रिलीस कर रहा है तो एलेक्टार्ण गेन जहाँ पे करेगा tried ऑपको क्या- énorm reduction होगाuction मतलब क्या tu आ आप चेंट की का ओपका आकसिकरण होता है तो देखी ऑच्छो आकसिकरण कहा पे हो रहा है कि जिंग गरं जिसे हो रहा है तो इसे हम क्या क्या होगा कि एनोड होगा किया आप gya collection का अफोर को काणीज़ोगा ना देख तो इसी क्या कषब करेंगे चलिक्श्क्ष्ण और पैसे घांथा है तो क्या है उपका क्या अन्य दिख्शन और एकất इलेक्टवोड पे आकषिडेशन होगा उससे हम क्या कें बच्चो इनोड कहेंगे और जहां पर आपका लार्टोर मतलब वह डेक्टवाग्षण तो मतलब क्या बच्चो आफ dobrze जहां पर होगा उससे हम坏 या सिन बच्चोक। तो इतने बात्व डैनियल ने बताया था अब बच्चो बताई ये 박ाभटल पर आपके का काफर की रियाइक्ट्वुटी ज्यादा है तो काफर की रियाइक्ट्वूटी ज्यादा होने के कारत कापर जो आइंस रिलीज करेंगे दोνत्ता ये आप रिलीज करें तो आइं का फ्लॉं होगा बच्चो और जो आइन का फ्लॉं और चलेंगे आपके चेंग हिनकI तरक के रिएंगए centre और् उसके विप्रित फ्लू होगी इस प्रकार से उन्होंने अपने सनस्टना बनाया था यह रहा आपका डेनियस सिल तो डेनियस सिल के बारे में अगर बच्चों हम लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं तो कुछ चीजे यहां पर हम आपको बता रहे हैं तो बच्चों देखी यहां पर आपका हमने डेनियस सिल को बना दिया और डेनियस सिल को बना करें साल्ट विरिज लवड सेत और वोल्टामेटर वोल्टमेटर यहां पर कनेक्ट कर दिया है तो इसको बच्चों हमें एक्स्प्लेन करना है यह है क्या तो सबसे पहले क्या है ब देनियल में देनियलल में दो भूबर होते हैं क्यों कितने पात्र वच्चों दो हैना एक आपका यह है बच्चों आपका यह है दो पात्र व jsd पात्र को बच्छों क्या करते हैं इन्हीं पात्र को बच्छों क्या करते हैं यह भी आपका अर्दसल है और यह भी बच्छों क्या करते हैं और यह बच्छों क्या करते हैं आपका तो पहले पात्र में रेखे बच्छों पहले पात्र में हम जिंक की राट को, जिंक के इलेक्टोड को, जिंक सल्फेट के वेले में रखते हैं, तो क्या बच्चो, second point, पहले, पात्र में, जिंक के इलेक्टोड को, जिंक के, के के इलेक्ट्रोड को जिंक सल्फेट के विलेन में रखते हैं और थर्ड पाइंट क्या बच्चों दोसरे पात्र में हम कापर को कापर सल्फेट के विलेन में रखते हैं थर्ड पाइंट क्या बच्चो दूसरे पात्र में कापर को कापर सल्फेट के विलेन में रखते हैं ते अदोनों पात्र को हमने किसे जो रखा है बच्चो लवड से तो इसे साल्ट व्रीज लवड से तो कहते हैं और इसको क्या कहते हैं अच्चो बोल्ट मीटर खाते हैं प्रयाप ली सकते हैं रखते हैं तथा दोनों तथा दोनों और दे सिलो को लवड से तो तथा वोल्ट मीटर वोल्ट मीटर से जोड देते हैं तो यह रही बच्चो इसकी जो सरश्णा है इसे हम कैसे बनाए है तो इसके बारे बच्चो यहां पर हमने लिख लिया और इसका mechanism क्या कैसे work करता है और इसके बारे बच्चो यहां पर जान लेते हैं को कि जिंक की reactivity क्रियासीलता प्राच्चों की जिंग की क्रियासीलता कापर से ज्यादा होती है इसलिए जिंग अपने दो इलेक्टान छोड़ता है जो जिसका प्रवार कापर इलक्टोड की तरफ होता है जिसका प्रवा कापर इलक्टोड की तरफ होगा और आपको पता इलक्टान इधर बहेंगे विद्धार उसके विप्रीत बहेंगे तो विद्धुत का प्रवार इसके विप्रीत अर्थाथ कापर से जिंग की तरफ होती है तो यह बच्चो आपका मैकरिजम रहा इसकी क्रिया विद्धी क्या बच्चो तो यह आप हमने लिख लिया अब हम बात करतें बच्चो यहां पर जो रियक्शन हो रहे हैं जो आक्सिडेशन हो रहा है इन अपक्रियाओं को हम देख लेते हैं तो देख लेते हैं बच्चो आपकी जो रसानिक प्याय हो रही हैं रसानिक अपक्रियाओं रसानिक अपक्रियाओं तो बच्चो आप ध्यान देजिए यह आपका ऐसे हैं रसानिक अपक्रियाओं तो बच्चो यह दिए बात करें एनूट पर इनूट पर क्या हो रहा बच्चो जो आपका जिंक है जो आपका क्या है जिंक है वह करनोट किसमें हो रहा है चेट डियन टू प्लस में और किसमें करनोट हो रहा बच्चो दो लेक्टार ने अपका रिलीस कर रहा है तो यहाँ पर देखें इलेक्टार रिलीस कर रहा है तो प्रहतान कर नियुक्त कर रहा है संद्रिक्स कर रहा है तो जुए color रखेंथ के वो दो इस्टान एक्षाप्ट करकर कि इसमें आपका स्यूंसर में sellers हो रहें वुच्टो अगर हम संपूर अप्रय लिफना चाहें तो यहाँ पर अगर पकी चंपूर अप्रया लिखना चाहें यहांप अगर बच्चों लिखें हम आपका सम्पोड अभिक्रिया तो सम्पोड प्रिया क्या होगी बच्चों यहांपर देखिए यहांपर बच्चों आपका सिल की अपक्रिया है यहांपर बच्चों हमने लिख लिया और सिल को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे के बच्चआ आप खुद ही बताईए जो आपका जिंक है by कोट जोरह रहाया जल्टेयल्ट गब्लस में और इसके बाद इलेक्टान आधाम प्रजानं क्या और एक्स साल्ट भर्रिस चे यहां से बच्चों यह important है और इसलिए बच्चों आप डेनियर सेल रखेगा डेनियर सेल का structure कैसा है डेनियर सेल की रिषानिक प्रिया कैसे कहा प्राक्सिदेशन हो रहा है तो इसे थोड़ा भ्याद से पढ़िएगा तो ठीक है अब बात करते हैं इस पर एक निमेरिकल की बा तो अगले दिन बच्चों हम प्रयास करेंगे आपका जो-जो महत्वपोर टापिक है तो उसे अग कम्प्रेट कर लिया जाए और अगर आपको बच्चों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो का आप लाइक कीजिए कमेंट कीजिए अपने दोस्तों में सेर कीजिए और अ आपको कई पर डाउट्स बचे हो तो वाया आप कमेंट के आप हमें भेज सकते हैं अगले दिन आपका रिप्लाई जरूर किया जाएगा क्योंकि हमने देखा कुछ बच्चे आपको कमेंट भेज रहे हैं उन्हें जो जहां पर उन्हें डाउट्स लग रहा है तो उनका रि हारत